Hello everyone and welcome back. So इससे बहुत लोगों ने कहा है कि myamazingboyfriend season 2 भी एक्सप्लेन करना है, तो जस्ट वेट यार, मैं उसे भी एक्सप्लेन करने की पूरी कोशिश करूँगी। coffee and vanilla drama का पार्ट सेकंड स्टार्ट होता है। इसमें हम सबसे पहले रिशा को देखते हैं। यहाँ पर सुबह उठकर हिरोतो उसके लिए खाना बनाता है। रिशा को उसकी कुकिंग काफ़ी ज़्यादा पसंद आती है। तभी हिरोतो कहता है कि मैं एक बार तुम्हारी कुकिंग भी ट्राई करना चाहता हूँ। तभी यहाँ पर रिशा कहती है कि वो अच्छा खाना नहीं बना पाती एंड वो पक्का हिरोतो को डिसअपॉइंट करेगी। तभी हिरोतो कहता है कि कोई बात नहीं, तुम सीख भी सकती हो, मैं तो हूँ। तभी वो ये भी सोचती है कि ये कितना वंडरफुल पर्सन है, अमेजिंग लुक है, इसके बाद गुड पर्सनैलिटी और साथ में खाना भी अच्छा बना लेता है। इसके बाद उसे रात की बात याद आती है कि उस टाइम हिरोतो मेरे बारे में बात कर रहा था, मेरी यूनिवर्सिटी के बारे में, क्या कुछ सस्पिशियस है। इसके बाद वो ये भी सोच रही होती है कि अगर वो हिरोतो से ऐसा पूछेगी तो उसे बुरा लगेगा, मतलब ये सिर्फ एक शक जैसा हो गया और उसे लग रहा था अगर हिरोतो उसे डिसीव कर रहा है तो उसे इसका पता जल्दी लगाना चाहिए because बाद में देर ना हो जाए। तभी सोचती है क्या पता ये मेरे लिए इतना नाइस इसलिए है because ये मुझे प्यार करता है, बट पूछना चाहिए। तभी हिरोतो कहता है क्या तुम्हें कुछ पूछना है? तभी कहती है कि नहीं, सब कुछ ठीक है। इसके बाद हिरोतो उससे पूछता है कि शॉपिंग करने के लिए कहाँ पर जाती हो? तभी यहाँ पर रिशा अपने मन में सोचती है कि वो तो बहुत सिंपल जगह जाती है, मतलब इतने बड़े जगह पे वो कभी शॉपिंग करती नहीं है, इतना बजट उसका कभी बना ही नहीं है। तभी हिरोतो उसके बिना कहे सब बातें समझता है और कहता है कि चिंता मत करो, मैं ऐसा कुछ नहीं बोल रहा हूँ कि तुम किसी बड़े मॉल में या फिर बड़े ब्रांड से कपड़े खरीदती हो, मुझे अपनी सिंपल जगह पर ही ले चलो ताकि मैं तुम्हारे लिए कुछ खरीद सकूँ। इसके बाद रिशा खुश होती है और कहती है कि हाँ वो उसे ले चलेगी, पहले अपना खाना ख़त्म करें। हिरोतो कहता है कि हाँ बिल्कुल। इसके बाद ये दोनों शॉपिंग करने के लिए जाते हैं। यहाँ पर जब रिशा अंदर एंटर करती है तो उससे एक रिंग काफ़ी ज़्यादा पसंद आती है और वो सोचती है कि एक दिन हिरोतो मुझे इसे पहनाएगा। यहीं पर इसके बाद वो आगे बढ़ती है। हिरोतो उसके लिए काफ़ी सारी हैट देखता है और कहता है कि तुम इसमें काफ़ी ज़्यादा क्यूट लगती हो, वैसे तुम क्यूट तो हो ही बट इसमें कुछ ज़्यादा ही बात बनती है। इसके बाद हिरोतो रिशा की शक्ल देखकर समझ आता है कि उसे सच में कुछ पूछना है। तभी वो कहता है क्या कुछ बात है, तुम मॉर्निंग से मुझे ऐसे देख रहे हो। तभी रिशा कहती है कि वो ज़रूर पूछना चाहती है कि आखिर वो काम क्या करता है। तभी वो कहता है कि गैस कर कर देखो। इसके बाद वो कहती है डॉक्टर, इंजीनियर, पायलट, कुछ भी। तो ये कहता है कि नहीं, पर तुम्हें जल्दी पता चल जाएगा। इसके बाद वो दोनों शॉपिंग कर कर बाहर निकलते हैं, जबकि उन्होंने लिया कुछ नहीं था, बस देखने के लिए आए थे क्या। हिरोतो ने पक्का उसे उल्लू बनाया होगा, बट नहीं है, ऐसा नहीं है यार। इसके बाद ये दोनों अम्ब्रेला में बाहर निकलते हैं। यहाँ पर रिशा एक फैमिली को देखती है और सोचती है कभी मेरी भी फैमिली ऐसी होगी, मतलब इतने बहुत बड़े हैं। यहीं पर हिरोतो उसे रोकता है और उसे वही रिंग पहना देता है जो कि रिशा उस टाइम देख रही थी, और हिरोतो ने उसकी चाहत समझकर उसे ये सब गिफ्ट कर दिया। हिरोतो कहता है कि I am sorry, ये काफ़ी जल्दी है, बट मैं काफ़ी पॉजेसिव भी हो रहा हूँ, इसलिए मैं तुम्हें जल्दी पहनाना चाहता हूँ और मैं चाहता हूँ कि मेरे अलावा तुम किसी को देखो तक भी नहीं। तभी यहाँ पर रिशा कहती है कि हाँ वो इसके लिए एक ट्रेजर है और वो उसे हमेशा संभाल कर रखेगी, चिंता मत करना, वो बस उसे ही पसंद करती है।
इसके बाद रिशा अपने कॉलेज में आती है, यहाँ पर वो अपनी रिंग को ही देखे जा रही थी। तभी पीछे बैठे लड़के उसे देख रहे थे कि कितनी ज़्यादा क्यूट है, काश ये मेरी गर्लफ्रेंड बन सकती। यहाँ पर वो कहते हैं कि उसे देखो, वो अपने हाथ पर देख रही है, उसके लेफ्ट हैंड में थर्ड फिंगर पर है, क्या इसके बॉयफ्रेंड ने दी है या फिर हस्बैंड? नहीं, इतनी जल्दी शादी कैसे हो सकती है। इसके बाद यहाँ पर हमारे सेकंड मेन लीड की एंट्री होती है, इसका नाम है योशिकी। पर रिशा उसका नाम लेती है और वो कहता है कि तुम ना खुश लग रही हो, क्या तुम्हारा बॉयफ्रेंड बन गया? तो ये कहती है कि यस बन गया। इसके बाद वो कहता है कि वो रिंग तुम्हारे हाथ पर है, वो क्या तुम्हारे बॉयफ्रेंड ने दी है? तभी वो इस पर भी हाँ बोलती है और कहती है कि हाँ बिल्कुल। यहाँ पर योशिकी मुझे कुछ ज़्यादा ही क्यूट लगा, आपका क्या ख्याल है यार? मतलब मुझे ये पता नहीं क्यों बट हीरो तो से ज़्यादा अच्छा लगा। यहीं पर योशिकी उससे कहता है कि वो है कैसा, अच्छा है? तो ये कहती है कि हाँ वो काफ़ी ज़्यादा मेच्योर है, जेंटल है और गुड लुकिंग भी है। यहीं पर एक बंदा आकर उसके पीछे से कहता है कि आई सी, और सरप्राइजिंगली ये कोई और नहीं है बल्कि मिस्टर हिरोतो ही होते हैं। पहले रिशा सोचती क्या हिरोतो एक प्रोफेसर है क्या? तभी यहाँ पर प्रोफेसर हिरोतो को इंट्रोड्यूस करवाते हैं कि हिरोतो दरअसल एक सीईओ है कंपनी का, मतलब हिरोतो सच में एक बिजनेसमैन है और अपनी काफ़ी बड़ी कंपनी चलाता है जो कि उसने खुद शुरू की थी। इसके बाद स्टूडेंट अटेंशन होकर बैठ जाओ, हिरोतो आप सभी को एक लेक्चर देने वाले हैं आपके फ्यूचर के लिए। इसके बाद हिरोतो लेक्चर स्टार्ट करता है और उसका लेक्चर काफ़ी टाइम बाद ख़त्म होता है। हिरोतो कहता है कि अगर किसी को कुछ पूछना है तो पूछ सकता है। और हम श्रेषा की बात करें तो वो आंखें फाड़ फाड़ कर सिर्फ हिरोतो को ही देख रही थी। यहीं पर एक लड़की हिरोतो से पूछती है कि आप काफ़ी ज़्यादा गुड लुकिंग हैं, क्या आपकी कोई गर्लफ्रेंड है? तभी हिरोतो कहता है कि पढ़ाई के बीच में एक गर्लफ्रेंड वाली बातें कहाँ से आ गई। लेकिन फिर वो कह देता है कि हाँ उसकी गर्लफ्रेंड है, वो काफ़ी ज़्यादा क्यूट है, मेरा मन तो अभी यही है कि मैं उसे जाकर टाइट हक करूँ इसी टाइम। यहीं पर रिशा उसे देख रही होती है कि ये क्या बात हुई। यहीं पर योशिकी को रिशा की शक्ल देखकर सब समझ में आ रहा था कि उसका बॉयफ्रेंड कोई और नहीं, यही मिस्टर हिरोतो हैं। इसका तो उसे गुस्सा भी आता है। दरअसल हमारा योशिकी रिशा को काफ़ी ज़्यादा पसंद करता है, बट बेचारा पूरे दो या फिर तीन दिन लेट हो गया, पहले बोल देता तो बात बन जाती। और रिशा बाहर निकलती है और हिरोतो को ढूंढना स्टार्ट करती है। तभी वो एक कमरे के पास जाती है तो हिरोतो उसे अंदर खींच लेता है। इसके बाद हिरोतो उससे कहता है कि वो लड़का जो तुम्हारे बगल में बैठा था वो तुम्हें लाइक करता है, उसकी शक्ल से पता चल रहा था। तभी यहाँ पर रिशा कहती है कि मुझे नहीं पता, योशिकी शायद ऐसा नहीं है, वो काफ़ी ज़्यादा अच्छा है। यहाँ पर हिरोतो कहता है कि बचकर रहना, तुम सिर्फ मेरी हो और उससे ज़्यादा लगाव मत रखो। इसके बाद वो रिशा को किस करता है। यहीं पर योशिकी भी उसे ढूंढते हुए आता है तो यहाँ पर वो हिरोतो और रिशा को किस करते हुए देख लेता है। इसके बाद वहाँ से चला जाता है। अगले दिन योशिकी रिशा को अप्रोच करता है। यहाँ पर वो कहता है कि तुम यहाँ पर अकेले क्यों हो? तभी वो कहती है कि उसे खाना बनाना सीखना है। तभी यहाँ पर योशिकी कहता है कि वो काफ़ी अच्छा खाना बना लेता है, आफ्टर ऑल वो एक कैफ़े में भी काम करता है, तो मैं तुम्हें सिखा सकता हूँ। तभी रिशा कहती है कि हाँ मैं सीखना चाहूँगी, बिकॉज उसे हिरोतो के लिए एक बार कुक जो करना था। इसके बाद योशिकी उसे खाना बनाना सिखाता है। तभी यहाँ पर रिशा कहती है कि तुम काफ़ी ज़्यादा अमेजिंग हो, तुम बहुत ही अच्छे से बना रहे हो। तभी योशिकी कहता है कि दरअसल वो आगे जाकर अपना खुद का एक होटल खोलना चाहता है। तभी यहाँ पर रिशा सोचती है कि ये योशिकी हमारी एज का है बट इसकी सोच काफ़ी ज़्यादा बड़ी है। यहीं पर योशिकी रिशा को काफ़ी क्लोज से खाना बनाना सिखाता है। दरअसल वो पूरा पूरा उसे फ्लर्ट कर रहा था। तभी यहाँ पर रिशा पर रिशा कुछ भी नहीं कर पा रही थी बिकॉज़ योशिकी उसके काफ़ी करीब था। इसके बाद हिरोतो से कॉल लगाता है, अभी नहीं उठा पाती। इसके बाद योशिकी उसे बाहर तक ड्रॉप करने के लिए आता है। यहाँ पर वो हिरोतो के बारे में बात करता है और इसके बाद इनकी बातें स्टार्ट हो ही रही थी और दोनों जा ही रहे थे बड़ी खुशी से, बट इनके खुशी में भंग डालने के लिए हिरोतो आ जाता है और कहता है कि रिशा मैंने तुम्हें कॉल लगाया था, पर तभी रिशा कहती है कि I am sorry, वो मैंने देखा ही नहीं ना, मैंने सुन पाया। इसके बाद हिरोतो को योशिकी को देखकर कुछ अच्छा नहीं लगता और योशिकी को भी हिरोतो को देखकर। यहाँ पर बंदे एक ही लड़की को जो पसंद करते हैं। इसके बाद हिरोतो रिशा को लेकर वहाँ से जाने लगता है। योशिकी से भी खुद को इंट्रोड्यूस करवाता है और कहता है कि मैंने तुम्हें लेक्चर में देखा था। रिशा को लेकर जाने लगता है। तभी यहाँ पर योशिकी कहता है तुम चिंता मत करो, मैं भी रिशा को काफ़ी ज़्यादा पसंद करता हूँ। इसके बाद वो चिल्लाते हुए वहाँ से चला जाता है कि वो इतनी जल्दी रिशा पर गिव अप नहीं करने वाला, उसे काफ़ी ज़्यादा पसंद करता है और काफ़ी लंबे टाइम से भी। रिशा हिरोतो के साथ होती है। यहाँ पर वो हिरोतो से कहती है कि मैं योशिको को फाइनली पूरी तरीके से कल डंप कर दूंगी कि मैं उसे लाइक नहीं करती। यहाँ पर हिरोतो कहता है कि ठीक है, जो भी करना पर जल्दी करना, मैं नहीं चाहता कि वो तुम्हारे आगे पीछे ज़्यादा घूमे, मुझे वो लड़का पसंद नहीं है। तभी रिशा कहती है कि चिंता मत करो, मैं उसे कल डंप पक्का कर दूंगी। इसके बाद हिरोतो उसे किस करता है और इसके बाद हम सुबह का सीन देखते हैं। योशिकी जा रहा होता है तभी रिशा उसे अप्रोच करती है और कहती है कि मुझे तुमसे बात करनी है। तभी से कान बंद करके भागने लगता है और कहता है कि नहीं मुझे नहीं सुनना बिकॉज तुम मुझे डंप करने वाली हो, मुझे ये सब पता है, पर तुम्हें इतनी जल्दी नहीं करना चाहिए, तुम्हें पता है ना मैं उस बंदे से ज़्यादा तुम्हें पसंद करता हूँ और मैं इतनी जल्दी गिव अप नहीं करने वाला, और तुम किसी इंसान को इतनी जल्दी डंप कैसे कर सकती हो, उसकी फीलिंग्स को भी समझा करो यार, मतलब कुछ तो टाइम दो। यहाँ पर रिशा कहती है कि नहीं वो हिरोतो को ही पसंद करती है। इसके बाद योशिकी उसके गले पर कुछ निशान दिखता है और कहता है कि ये क्या है। इसके बाद रिशा के काफ़ी ज़्यादा करीब होता है और इसी के साथ हमारा ये पार्ट यहीं पे ख़त्म हो जाता है। सो मिलते हैं नेक्स्ट पार्ट के साथ, तक के लिए bye bye, take care guys, and also follow me on Instagram. और यार चैनल को कब सब्सक्राइब करोगे?